गैलेक्सी ऑफ स्टार्स उनके पास है। लेकिन अखिलेश जब निकले तो पूरी तैयारी से निकले, अखिलेश जब निकले तो पूरी गणित के साथ निकले। अगर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं आती है तो इसका सीधा जिम्मा Yogi Adityanath. 19 में 2 साल की सरकार Yogi Adityanath की हो चुकी थी जब पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुए, लेकिन चेहरा तो मोदी ही थे, योगी कहाँ चेहरा थे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संतोष पांडे और आप देख रहे हैं Poll Talk. उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का चौथा चरण का मतदान कल होने वाला है, 23 फरवरी है और 9 जिलों की 59 सीटों पर मतदान होगा। कहा जा रहा है कि इस बार यूपी का चुनाव बहुत ही टफ हो गया है, कई सारे दल हैं, लेकिन उसके बाद भी लड़ाई दो दलों में बताई जा रही है। कई दिनों से हम लोग इस पर चर्चा भी कर रहे हैं और लगातार यूपी का चुनाव कवर कर रहे हैं। पश्चिम करके आ चुके हैं, पूर्वांचल में भी लड़ाई की संभावना बताई जा रही है। लेकिन ये जो पब्लिक ओपिनियन के बाद एक बात होती है कि पत्रकार क्या किस नज़रिए से देख पा रहा है, सोच पा रहा है। आज इसी कड़ी में हमारे साथ हैं lucknow से वरिष्ठ पत्रकार हेमंत तिवारी जी। इनसे हम समझेंगे कि क्या यूपी का चुनाव 2017 की तरह ही हो रहा है, 12 है, 7 है या कुछ और है। हेमंत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Poll Talk पर।
जी धन्यवाद, शुक्रिया।
सर, आपने बहुत सारे चुनाव यूपी के देखे, लोकसभा, विधानसभा, तमाम चुनाव आपने कवर भी किए हैं। ये जो चुनाव 22 का है, मैं जानना चाहूँगा कि, कि किस मोड़ पे जा रहा है।
हाँ देखिए, अभी तो मोड़ के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतना तय है कि इस बार चुनाव में मतदाताओं का मूड ऐसा है जिसके बारे में बड़े-बड़े पॉलिटिकल पंडित, बड़े-बड़े एनालिस्ट, बहुत दिग्गज जानकार भी फिलहाल कुछ नहीं कह सकते। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 7 साल में उत्तर प्रदेश में 80% से ज़्यादा का पेस रखते हुए कामयाबी अर्जित की। भारत के अन्य राज्यों में भले ही भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा हो, लेकिन उत्तर प्रदेश का जो अतीत है पिछले 7 वर्षों का, नए मिजाज नए अंदाज वाली भारतीय जनता पार्टी का, वो बहुत कामयाब रहा है। 2014-17 सबने देखा, लेकिन इस बार जो मैं समझ पा रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी जैसा यूपी की सियासत का सुमो पहलवान पसीना पसीना है।
डिफेंडिंग चैंपियन, बल्कि मैं कहूँगा कि चैंपियनशिप की हैट्रिक बनाने वाली भाजपा को पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर के पूर्वांचल तक एक एक सीट पर संघर्ष करना पड़ रहा है और ये निश्चित रूप से स्पष्ट करता है कि उत्तर प्रदेश में गुजरे तीन दशक पहले जो मंडल कमंडल की राजनीति शुरू हुई और जिसने सियासत के सबसे उर्वर सूबे की तासीर ही बदल दी, इसका अंदाज ही बदल दिया, इसकी पसंद ही बदल दी और क्षेत्रीय क्षत्रपों का आधिपत्य रहा। राष्ट्रीय दल हाशिए पे चले गए, congress जैसी पार्टी अस्तित्व के लिए संघर्ष की स्थिति में आ गई और चार चार बार समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी में उत्तर प्रदेश में सत्ता का संचालन किया। तो इस कालावधि में जो करीब तीन दशक की है, या यूँ कह सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में कल्याण सिंह की गवर्नमेंट फॉर्म होने के बाद ये पहला मौका है जब उत्तर प्रदेश में बाइपोलर इलेक्शन देखने को मिल रहा है, यानी दो ध्रुवी सीधे आमने सामने की टक्कर। और मैं इसको अखिलेश यादव की कामयाबी मानता हूँ कि सबसे पहले तो ये विद इन अपोजिशन या परसेप्शन बनाने में कामयाब हुए कि वही हैं जो सीधे भारतीय जनता पार्टी को चैलेंज कर रहे हैं, लड़ रहे हैं।
2017 के जो मुद्दे थे वो अखिलेश यादव के सामने चुनौती थी कि उनके साथ गठबंधन था, गठबंधन में congress बड़ी पार्टी थी, वो कहते हैं कि उनके साथ वो एक तरह से चूक हुई, उनको नुकसान हुआ। इस बार जो दो मुद्दे ऐसे को आपको लगते हों कि यही दो टर्निंग पॉइंट हो सकते हैं सपा के लिए भी और भाजपा के लिए भी, कुछ मुद्दे अगर जो दिख रहे हैं सामने इस बार चुनाव में।
देखिए, मुद्दे मैं नहीं मानता हूँ, मेरा बड़ा इसको लोग नकारात्मक मेरी सोच कह सकते हैं, लेकिन मैंने पिछले तीन दशक में उत्तर प्रदेश में कभी मुद्दा नहीं देखा जिस मुद्दे पर लोगों ने वोट किया हो और सरकार खारिज कर दी हो या नई सरकार उन्होंने चुन ली हो। हाँ, एक विषय जरूर है, लॉ एंड ऑर्डर एक ऐसा विषय रहा है जो करीब करीब हर पाँच साल पर पिछले काफ़ी वक्त से उत्तर प्रदेश में सरकारें बदलता रहा है। ये इशू जनता को सीधे प्रभावित करता है और अपीलिंग इशू है। इसके अलावा कुछ इशूज ऐसे हैं जो लोकल हैं, बड़े फलक पर पैन यूपी अगर आप समझें तो आप बेरोजगारी और महंगाई ये सब कह सकते हैं, लेकिन ये बहुत बड़े विषय कभी बन नहीं पाते। हाँ, एक विषय ज़रूर है जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है और वही विषय अखिलेश यादव की ताकत है। ताकत है क्या कि उनके लिए बोनस है। देखिए, अखिलेश यादव जब बाहर नहीं निकल रहे थे, लोग कह रहे थे बड़ा लेट कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के पास बड़े बड़े चेहरे हैं, गैलेक्सी ऑफ स्टार्स उनके पास है, उनके पास narendra Modi हैं, अमित शाह हैं, जेपी नड्डा हैं, राजनाथ सिंह हैं और Yogi Adityanath से लेकर के केशव मौर्य जैसे ओबीसी लीडर हैं। अखिलेश तो अकेले हैं और वाकई बात सही थी, अखिलेश अकेले हैं। लेकिन अखिलेश जब निकले तो पूरी तैयारी से निकले, अखिलेश जब निकले तो पूरी गणित के साथ निकले। अखिलेश ने जो अलायंस किया और जिस तरीके से कैंडिडेट्स को फील्ड किया, वो पहले से उनके मस्तिष्क में था।
जो एक जो और कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में जातिगत समीकरण पे फिर चुनाव आ गया है। आप कह रहे हैं कानून व्यवस्था हर पाँच साल बाद एक नया मुद्दा हो जाता है। ये कह रही सरकार कह रही है कि हम चुनाव में इसलिए मजबूती से चुनाव जीत सकते हैं क्योंकि हमारे पास राशन है और शासन है। इन सभी चीज़ों को अगर जनता समझना चाहे आपके नज़रिए से तो क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए, मैं आज भी मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार से जो नाराज़गी उत्तर प्रदेश में रही है, उस नाराज़गी को संतुलित करने के लिए इनके पास ये राशन वाला विषय है। अभी भी गरीबों में ये राशन जो मिल रहा है, आ, इसका, इसकी अहमियत है और ये वोट में कन्वर्ट भी होगा। लेकिन साहब, आप बुलडोजर चला रहे हो, आप बात बात में बुलडोजर का जिक्र करते हो, आप कहते हो कि 10 मार्च के बाद फिर बुलडोजर निकल आएगा, और ये जो लोग बिलबिला रहे थे साढ़े चार साल तक बिल में घुस करके और उसके बाद बिलबिलाने की कोशिश करेंगे, उन पर बुलडोजर फिर चलेगा। अरे 5 साल में आप ऐसा बुलडोजर नहीं लेके आ सके श्रीमान Yogi Adityanath जी, जो ये जो अन्ना जानवर, जो आवारा जानवर, जो निराश्रित जानवर टहल रहे हैं, जो लाखों लोगों की खेती का नुकसान कर रहे हैं, दिन भर आदमी खेत में काम करे और शाम के बाद इन आवारा जानवरों से अपनी फसल की सुरक्षा करे पूरी रात भर रुक रुक करके, तो इसकी नाराज़गी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा है। और भारतीय जनता पार्टी की टॉप लीडरशिप इस बात को समझ ही नहीं पाई, जबकि बार-बार मीडिया में और जगहों पर अपोजिशन से ये आवारा जानवरों का विषय उठता रहा है। आप बताएं, आपके पास इतना बड़ा पैराफर्नेलिया है, आपके पास इतने बड़े अफसर हैं, और एक बात यहाँ स्पष्ट कर दूं कि अगर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं आती है तो इसका सीधा जिम्मा Yogi Adityanath की इतने दिनों तक चली सरकार के कार्य कामकाज का होगा। और ब्यूरोक्रेसी पर उनकी जो अत्यधिक निर्भरता रही, उनको कोई ज़मीन का फीडबैक अफसरों ने मिलने नहीं दिया, उन्होंने ज़मीन खुद जांचने और देखने की कोशिश नहीं की।
मुझे लगता है ये उसी का फलित है और यह फलित इतना गंभीर है जो भारतीय जनता पार्टी को बड़ी चोट दे सकता है।
इतना पर्सनल अटैकिंग पहली बार शायद चुनाव में दिख रहा होगा किसी भी स्टेट के, कि इतना टोपी और साइकिल पर जो अटैकिंग हुआ, इसका कितना बड़ा असर दिख, दिख सकता है चुनाव में?
देखिए, अभी तक जो दिखा है उससे बड़ा साफ कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के जितने दिग्गज नेता हैं और ख़ास तौर से मुख्यमंत्री Yogi Adityanath, इनके जो जनता के बीच संबोधन हुए हैं, इनकी, इनके भाषण की जो लाइन रही है, इनकी बॉडी लैंग्वेज जो देखी गई है, निश्चित रूप से उसमें कुछ फीसद निराशा दिखी है। और संभवतः इसलिए भी है कि इस बार शुरुआत जहाँ से हुई पहले चरण की, भारतीय जनता पार्टी का बड़ा विरोध वहीं से था। मोदी से नाराजगी का क्षेत्र गया, पहला चरण था, जाट उनसे नाराज थे किसान आंदोलन के लिए, वरना मोदी ही तो भारतीय जनता पार्टी के पूंजी रहे हैं, मोदी ही तो भारतीय जनता पार्टी के चेहरा रहे हैं। चौदह में, सत्रह में, उन्नीस में और कौन चेहरा रहा? उन्नीस में दो साल की सरकार Yogi Adityanath की हो चुकी थी जब पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुए, लेकिन चेहरा तो मोदी ही थे, योगी कहाँ चेहरा थे? लेकिन एक बात जान लीजिएगा कि मैं तो कहता हूँ, अगर भारतीय जनता पार्टी आज हताश या परेशान है, वैसे मुझे लगता नहीं है कि ऐसा है, कहा जा रहा है ऐसा है, तो इसकी एकमात्र वजह Yogi Adityanath जी होंगे। और गांव में तो लोग अभी भी कहते हैं, मैं गया था अभी आठ सात जिले होके आया हूँ, बहुत से लोग कहते हैं कि मोदी जी की कमाई योगी जी ने लुटाई, यानी मोदी ने कमाया, मोदी ने अर्जित किया, मोदी ने एक नया क्लास बनाया वोटर्स का, सपोर्टर्स का भारतीय जनता पार्टी के लिए। और योगी जी के सत्ता संचालन के दौरान जो अहंकार दिखा, ब्यूरोक्रेट्स पर जो अत्यधिक आत्मनिर्भरता दिखी, अफसरशाही के फीडबैक पर संपूर्ण प्रक्रिया दिखी सरकार चलाने की, जनता से फीडबैक नहीं लिया गया, जमीन नहीं देखी गई, ये सब कारण ऐसे हैं जो निश्चित रूप से इस बात की ओर संकेत करते हैं कि योगी जी के नाते बड़ा नुकसान हुआ। वही तो तभी तो कहते हैं पब्लिक क्यों कर रही है कि मोदी जी बनाते हैं और योगी जी गंवाते हैं। यानी अभी भी भारतीय जनता पार्टी अगर चुनाव जीतती है और सरकार बनाती है तो इसमें Yogi Adityanath का मैं तो कहूँगा नकारात्मक ही योगदान रहेगा। मतलब अगर मार्किंग की जाए तो इनके कामों की माइनस मार्किंग होगी और मोदी के चेहरे जो सेंट्रल स्कीम्स हैं, जो गरीबों तक आवास, शौचालय और ये अनाज पहुंचा है, ये इसकी इसकी जीत होगी। जो बोनस होगा, जो बेनिफिट होगा, जो फ़ायदा होगा, जो धनात्मक प्रभाव होगा, वो मोदी के कामों का होगा, केंद्र सरकार के काम का होगा, योगी सरकार के काम का नहीं होगा, क्योंकि काम तो इन्होंने जो करना था नहीं किया। एक सवाल, कोई सवाल कोई आदमी कर सकता है कि क्या पाँच साल, साढ़े चार साल में आपको ऐसा मैकेनिज्म, कोई ऐसा तरीका, ऐसा व्यवहारिक उपाय नहीं ढूंढ पाए कि जो आवारा पशु खेत खा रहे हैं इनको काबू में किया जा सके, इनके लिए बेहतर व्यवस्था की जा सके। जो पशु आश्रय स्थल हैं वहाँ सैकड़ों की तादाद में बेचारे मरे ना, इससे तो बेहतर था को चले गए होते पश्चिम बंगाल, सौ, दो सौ, पाँच सौ गाड़ियाँ हर महीने जाया करती थी और उनको काटा जाता था, उनका मीट जो है विदेशों में भेजा जाता था, वो ज़्यादा बेहतर था बजाय कि वो तिल तिल करके मरे आश्रय स्थल में। आप उनको आश्रय दे रहे हो, उनकी मौत दे रहे हो, ये सारी चीज़ें उनके खिलाफ हैं। फिर भी मैं अभी मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी को कमज़ोर ना कहा जाए। कमज़ोर तो हुई है निश्चित रूप से, उतना कमज़ोर ना कहा जाए कि सत्ता पर उसका दावा कायम न रहे। देखिए, आमतौर पर मीडिया और समीक्षक और जो चुनाव का बारीकी से विश्लेषण करते हैं, उनका मानना है कि जब बम्पर वोटिंग होती है तो ये मौजूदा सरकार को हटाने के लिए होती है। तो इसका मतलब तो हुआ कि सरकार बनी रहेगी, क्योंकि वोटिंग बढ़िया हो नहीं रही है, ज़्यादा वोटिंग हो नहीं रही है। लोग कह रहे हैं कि अखिलेश यादव को जनता चुनाव लड़ा रही है, मुझे ऐसा तो नहीं दिखता है। हाँ, अखिलेश यादव को वो विषय जरूर चुनाव लड़ा रहे हैं जिनकी वजह से बहुत से लोग उत्तर प्रदेश के करीब करीब हर हिस्से में लोग उत्तर प्रदेश की जो मौजूदा सरकार है Yogi Adityanath के नेतृत्व वाली, उससे नाराज रहे हैं। वो विषय कुछ भी हो सकता है, थानों में जातिवाद, थानों में जो घूसखोरी थी उसका रुक ना पाना, तहसीलों में घूस का रेट बढ़ जाना बजाय कम होने के, अक्सर देखा गया है। पूर्वांचल और मध्य उत्तर प्रदेश में तो ज़्यादा देखा गया है।
तो हम इस समय lucknow में हैं और यहाँ से लगातार ये बात जानने की कोशिश की जा रही है कि जो उत्तर प्रदेश का चुनाव है, जो ग्रामीण इलाकों में जो हमने समझा देखा, पश्चिम का चुनाव हो चुका है पूरा, लगभग बुंदेलखंड में भी तीसरे चरण में मतदान हुआ। अब पूर्वांचल पर, अवध पर पूरा समीकरण बना हुआ है। पत्रकार भी मानते हैं कि उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो एक तरफा नहीं है, सत्रह का चुनाव नहीं है, ये बारह का भी नहीं है, लड़ाई नेट टू नेट है। और यहाँ हर सीट पर ऐसी बातें हो रही हैं, कहीं जाति समीकरण है, कहीं पर मोदी की योजनाओं की बात हो रही है और कहीं पर योगी द्वारा किए गए कार्यों की चर्चा हो रही है। तो लगातार हमारे उत्तर प्रदेश से विधानसभा चुनाव की कवरेज जारी है। आज बस इतना ही, देखते रहिए Poll Talk. धन्यवाद।